हमारे मर्चेंडाइज स्टोर आपना को विजिट करें, जिसका लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में। वहां आपको मिलेंगी बहुत सारी शर्ट्स, पोलो शर्ट्स मिलेंगी, राउंड नेक शर्ट्स मिलेंगी, मग्स मिलेंगे, बुक्स मिलेंगे और इन सबको आप क्रय कर सकते हैं और धार्मिक योद्धा बन सकते हैं। नमस्ते, आप सभी का स्वागत है और आपसे अनुरोध है कि कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। आज राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरसंघ चालक माननीय मोहन भागवत जी का जो उद्बोधन था विजयादशमी के दिन होता है पारंपरिक रूप से संघ कार्यालय में नागपुर में, वो कई अर्थों में महत्वपूर्ण है। और महत्वपूर्ण इसलिए भी है कि वो रेखांकित कर रहा है कि भारत के सामने क्या चुनौतियां हैं, और महत्वपूर्ण इसलिए भी है कि वे उस नैरेटिव की बात कर रहे हैं जो कि विश्व की शक्तियां इस विश्व में बना रही हैं, जिनका ताना बाना बुन रही हैं और जिनको दूसरे, विशेषकर जो हम कहते हैं पुराना विश्व है, या कई अर्थों में इनको थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज कहते हैं, अब तो हम थर्ड वर्ल्ड नहीं है, सेकंड वर्ल्ड हो गए, लेकिन हाँ, जो नॉन वेस्टर्न कंट्रीज हैं उनके ऊपर वो थोपती हैं, जैसे हमारे ऊपर इंडोलॉजी के माध्यम से थोपती हैं और इंडोलॉजी के माध्यम से हमारा इतिहास विकृत करती हैं, हमारा इतिहास विकृत करके और उसके बाद कई हमारे भाई बं-, भाई बहनों में, बंधुओं में आपस में विद्वेष पैदा करने का प्रयत्न करती रहती है और उसमें कई अर्थों में सफल भी है। जैसे कि पूरा का पूरा जो द्रविड़ियन विमर्श है, द्रविड़ियन नैरेटिव है, वो इसी तरह से बुना गया है, इसका ताना बाना। खैर, आज का वो विषय नहीं है। विषय ये है कि जो प्रमुख बातें कही आज संघ प्रमुख ने, उसमें सबसे पहले तो उन्होंने जो रेखांकित किया, पहले मैं समाप्त कर लूं और फिर मैं उसके बाद ये चर्चा करूंगा आपके साथ में कि भाई कि क्या संघ के चिंतन में कोई परिवर्तन है सकारात्मक। मुझे तो लग रहा है, है, लेकिन पहले हम रेखांकित करेंगे उन बातों को जो कही गई। और बातें जो है वो सबसे पहली बात जो कही गई वो ये कही गई कि भाई भारत के जो उन्नति हो रही है उसमें बहुत सारी चुनौतियां हैं, वैश्विक शक्तियां नहीं चाहती कि भारत आगे बढ़े, भारत की गति में अवरोध डालने के कई प्रयास किए जा रहे हैं। ये बात बिल्कुल स्पष्ट रूप से कही गई, रेखांकित की गई। दूसरी बात जो कही वो मेरे लिए विशेष कर से अत्यंत सुखद थी, क्योंकि ये बातें हम कई वर्षों से करते आ रहे हैं, विशेषकर Jaipur Dialogues पर करते आ रहे हैं, हमारे पोर्टल में इनसे संबंधित पुस्तकों का प्रकाशन करते आ रहे हैं, जो पुरानी पुस्तकें हैं इस आशय की उनको हम हाईलाइट करते आ रहे हैं। और ये बातें जो तीन बातें जो कही गई वो बहुत ही महत्वपूर्ण थीं। जी हाँ, cultural Marxism का नाम लिया गया, wokeism का नाम लिया गया। तो ये जो विमर्श है, cultural Marxism है, आपका wokeism है, deep state है, ये सारे विमर्श Jaipur Dialogues कई समय से कर रहा है। और सही पूछिए तो deep state की जो सर्वोत्तम परिभाषा है, जो सर्वोत्तम आकलन है, वो सबसे पहले Jaipur Dialogues पर ही किया गया था, जो कि आदि अचिंत ने अपने एक प्रेजेंटेशन में किया था और वो आज भी प्रासंगिक है। हम बिल्कुल प्रिसाइसली एग्जैक्टली बता सकते हैं कि भाई यह deep state क्या है, ये कब आरंभ होती है, कहाँ सिटी ऑफ लंदन हुआ करती थी और सिटी ऑफ लंदन से कब वही यूनाइटेड स्टेट्स शिफ्ट हो गई, कौन-कौन से उसके अवयव हैं, एलिमेंट्स हैं और उसके क्या टूल्स हैं, कैसे वो अनेक देशों को प्रभावित करती है, प्रभावित क्या करती है, बिल्कुल नियंत्रित करती है। वो सारी बातें जो है वो Jaipur Dialogues पे की गई हैं। तो deep state का विशेष कर से यदि उल्लेख मोहन भागवत जी ने कहा किया, तो ये अत्यंत स्वागत योग्य बात, बात है, क्योंकि आरएसएस जैसे प्रमुख संगठन को इन चीज़ों की समझ होनी चाहिए। और मैं ये जानकर अत्यंत प्रसन्न हूँ कि शीर्ष नेतृत्व से जब यह बात आई है तब हम बाकी सारे स्तर तक इन बातों को ले जा सकेंगे और अब हमारी जो बात है वो रिसीव की जाएगी कि हम अब पूरी तरह से अलग-अलग deep state पर, cultural Marxism पर और wokeism पर हम अलग-अलग तरीके से प्रोग्राम करके और भी लोगों को एजुकेट कर सकेंगे। तो इसके लिए निश्चित रूप से मैं साधुवाद देता हूँ माननीय मोहन भागवत जी को। फिर बांग्लादेश के संबंध में जो उन्होंने बात कही कि और ये इसी को इलस्ट्रेट करने के लिए, इसी को एक प्रकार से रेखांकित करने के लिए कही कि देखिए कि बांग्लादेश में जो सारा डीस्टेबलाइजेशन हुआ है, जो बांग्लादेश को अस्थिर किया गया है, वो पूरी तरह से विदेशी शक्तियों द्वारा किया गया है। और विदेशी शक्तियों द्वारा कैसे किया गया है, आज ही हमने पथिकृत पाइन जी के साथ में बांग्लादेश की चर्चा की थी, मतलब कल सात बजे वाले शो में हमने की थी। तो उसमें बांग्लादेश में क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, कैसे अमेरिका ने पूरा इसको मैनेज किया, बाहर की शक्तियां किस तरह से लगी, ये बहुत विस्तार से Jaipur Dialogues में इसकी चर्चा हो चुकी है। ये बात भी हमें सुखद लगी कि इस चीज़ का भी संज्ञान लिया गया और ये भी बात आई राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के शीर्ष नेतृत्व से। पश्चिम बंगाल की चर्चा की गई और पश्चिम बंगाल में किस तरह से क्राइम और पॉलिटिक्स का नेक्सस हो रहा है, उसकी बात की गई। तो यह भी एक सुखद बात है। और सबसे अधिक इसमें बात ये बन रही है कि भाई इन बातों का संज्ञान है और इन बातों को पहले की तरह नकारा नहीं जा रहा है। आपको ध्यान होगा कि लगभग दो वर्ष तक हमने, यानी Jaipur Dialogues ने संघ की काफ़ी आलोचना की थी और वो आलोचना इसलिए की थी क्योंकि कुछ पुराने जो आप ये देखिए, एक सर्वधर्म समादर सभा बनाई गई थी नब्बे के दशक में और उस नब्बे के दशक में सर्वधर्म समादर सभा में एक वहीदुद्दीन खान नाम के एक हुआ करते थे, जो तबलीग जमात के बहुत समर्थक हुआ करते थे। उनको पता नहीं कैसे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने उनसे सलाह लेके और कुछ बातें इस्लाम के बारे में कही जो कि सच नहीं थी। तो उसके ऊपर हमने जो विमर्श था उसको पॉइंट आउट किया, रेखांकित किया, आलोचना की उसकी। और आजकल मैं देख रहा हूँ कि वह जो आलोचना है उसके सकारात्मक परिणाम आ रहे हैं। और आज जो बात हमने सुनी माननीय सरसंघ चालक जी के मुखारविंद से, वह निश्चित रूप से हमें हर्ष देती है। अब बात यह है कि अब आगे क्या होना चाहिए, क्योंकि अब इसका जब विश्लेषण हो गया और पहचान हो गई, रोग की पहचान हो गई, तो रोग की पहचान का फिर उपचार क्या है, वो उपचार, उस उपचार के प्रति हमें सचेत होना पड़ेगा। और वो सचेत होना इसलिए आवश्यक है क्योंकि हमें अपना इतिहास बोध चाहिए, हमें अपना राष्ट्र बोध चाहिए, हमें शत्रु बोध चाहिए, स्वयं बोध चाहिए। यह शत्रुबोध और स्वयं बोध, इसके ऊपर ये जो जो cultural Marxism और wokeism वाली जो बातें होती हैं, ये हमारे ऊपर थोपी गई हैं। किसके द्वारा? जो बाहर के इंडोलॉजिस्ट हैं, जिन्होंने हमारे यहाँ के इतिहासकारों को ट्रेन किया हुआ है और उन्होंने बिल्कुल सोचे समझे तरीके से हमारा इतिहास बोध, स्वयं बोध और शत्रु बोध नष्ट किया है। और जब ये तीनों नष्ट होंगे तो राष्ट्र बोध तो इनका एक प्रकार से प्रोडक्ट है। यदि आपका स्वयं बोध होगा, आप स्वयं को जानेंगे, स्वयं को समझेंगे कि भाई हम क्या हैं, हमारी विरासत क्या है, हम कहाँ से आ रहे हैं, हम जिस परंपरा से हैं उसका कालबोध क्या है, किस प्रकार के समय में या किस प्रकार के काल चक्र में हम अपने आप को चिन्हित करते हैं, हमारे पूर्वज क्या थे, हमारा विज्ञान क्या था, हमारी गणित क्या थी? क्या हमारे पास एक इस प्रकार की परंपरा थी जिसमें विज्ञान और गणित शीर्ष पर हुआ करते थे? ये सब यदि हमारे समझ में आ जाएगा तो एक प्रकार से हमारी जो सेल्फ कॉन्फिडेंस है, जो हमारा आत्मविश्वास है, वो इतना प्रखर हो जाएगा कि फिर वो स्वयं बोध अपने आप हमारे मुख पर आभा मंडल बनकर चमकेगा। और जब स्वयं बोध होगा तो शत्रुबोध भी आसानी से किया जा सकेगा। कौन है ऐसे, कौन से ऐसे दर्शन है जो सीधे सीधे हिंदुओं को शत्रु कहते हैं? हम जानते हैं कि जो अब्राहमी व्यवस्था है, इसके जो दो प्रमुख जो अपने आप को रिलीजन कहते हैं, वो हमें शत्रु मानते हैं। इसको जानने के लिए केवल उनके जो ग्रंथ हैं, उनकी जो होली बुक्स हैं, उनको पढ़ने की तो आवश्यकता है। उसमें साफ साफ लिखा हुआ है। आजकल जाकिर नायक बोल रहा है ना पाकिस्तान में, वो सच बोल रहा है। सच बताऊं आपको, वो जो कुछ कह रहा है वही लिखा हुआ है उनकी किताबों में। और ये सुन सुन के पाकिस्तान के लोग जो है वो असहज हो रहे हैं। क्यों असहज हो रहे हैं? भाई यही है तुम्हारी व्यवस्था, यही है तुम्हारा मजहब। तो स्वयं बोध, शत्रुबोध, इतिहास को हमारे विकृत किया गया है, उसमें संघ जो है वो काफी एक सकारात्मक पात्र अदा कर सकता है। क्यों? क्योंकि आजकल की जो शिक्षा व्यवस्था है उसमें बहुत सारे शिक्षाविद जो वाइस चांसलर इत्यादि बन के बैठे हुए हैं, वो इस विषय में कुछ नहीं कर रहे हैं। एनसीईआरटी वाले भी बहुत कम कर रहे हैं, इसमें और भी बहुत कुछ किया जा सकता है। और संघ जो है उसके लिए एक उत्प्रेरक का काम, कैटलिस्ट का काम कर सकता है। और जब यह सब हो जाएगा तो राष्ट्रबोध तो अपने उन्नति के चरम पर पहुंच ही जाएगा। हम एक उत्कर्ष को प्राप्त कर सकेंगे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।